Hello friends, welcome in my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पोस्ट ऑफिस ने जो न्यू ब्याज दर रिलीज की है एक जनवरी 2023 से जो न्यू ब्याज दर पोस्ट ऑफिस की लागू होगी, वही मैं बताऊंगा कि किस स्कीम पर पोस्ट ऑफिस ने कितनी कितनी जो है ब्याज दर जो है बढ़ाई है। तो अगर आपने भी पोस्ट ऑफिस में इन्वेस्टमेंट कर रखा है या फिर इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, वह पता करें कि पोस्ट ऑफिस ने किस स्कीम पर जो है कितनी इंटरेस्ट रेट बढ़ाई है। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। पोस्ट ऑफिस की बढ़ी हुई जो इंटरेस्ट रेट है वो इस प्रकार है। ये सभी जो है बढ़ी हुई इंटरेस्ट रेट एक जनवरी 2023 से जो है लागू हो ली। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम। पहले इसके ऊपर 7.6% थी, अभी यह बढ़ा के 8% कर दी गई है। सुकन्या समृद्धि पर पहले भी 7.6% इंटरेस्ट रेट था और अभी भी 7.6% ही है। पीपीएफ पर 7.1, अभी भी 7.1 ही है। इसके बाद में किसान विकास पत्र पर पहले 7% था, अभी यह बढ़ा के 7.2% कर दिया गया है। नेशनल सेविंग्स सर्टिफिकेट पर पहले भी 6.8% थी, अभी इसके ऊपर बढ़ा के 7% कर दिया गया है। पाँच साल की एफडी पर पहले 6.7% थी, अभी 7% कर दी गई है। तीन साल की एफडी पर पहले 5.8% थी, अभी बढ़ा के 6.9% कर दी गई है। दो साल की एफडी पर पहले 5.7% थी, अभी यह बढ़ा के 6.8% कर दी गई है। एक साल की एफडी पर पहले 5.5% थी, अभी यह बढ़ा के 6.6% कर दी गई है। एमआईएस पर पहले 6.7% थी, अभी इस स्कीम पर बढ़ा के 7.1% कर दी गई है। आरडी में पहले भी 5.8 थी और अभी भी सेम बरकरार रखी है 5.8 ही। सेविंग अकाउंट में पहले भी 4% था और अभी भी जो है 4% के हिसाब से ही इंटरेस्ट रेट मिलेगा। तो दोस्तों ये है पोस्ट ऑफिस की बढ़ी हुई जो है नई ब्याज दरें। ये सभी ब्याज दरें 1 जनवरी 2023 से लागू हो जाएगी। तो अगर आपने पहले से पोस्ट ऑफिस में इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो अभी नई ब्याज दर के अकॉर्डिंग टू आपको ब्याज मिलेगा, या फिर आप जो है करने की सोच रहे हो तो भी आपको नई जो इंटरेस्ट रेट है उसी के अकॉर्डिंग टू ब्याज मिलेगा। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा कि आप जो है ज़रूर पोस्ट ऑफिस में इन्वेस्टमेंट करें, किसी न किसी भी सेविंग स्कीम में आपको बहुत ही बढ़िया रिटर्न मिलेगा। फिर भी आपको पोस्ट ऑफिस के सेविंग से रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की कोई भी क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं जितनी हो सके आपकी पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद, thank you.
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.